UKG के बच्चों को English में क्या क्या पढ़ाया जाता है?
ओके, और मैं शेयर करने वाली हूँ कंटेंट्स आपके साथ, क्योंकि ये कंटेंट्स आप जब जान जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको अपने बच्चों को यूकेजी में क्या-क्या टीच करना है। सो, पहला हम क्वेश्चन देखते हैं, रिवाइज your alphabets. तो यहाँ पर रिवाइज अल्फाबेट्स करने के लिए आएंगे sounds of vowel A, sounds of vowel E, sounds of vowel I, O, U. ये आपको करना, रिवीजन करने के लिए अपने बच्चों को कराना होगा। A E I O U. Then number singular and plural आने वाला है, तो आप अपने बच्चों को सिंगुलर और प्लूरल भी कराना सिखाएंगे। Then after आपको बच्चों को is this and and is that के लिए भी प्रैक्टिस करानी है, is this की भी और is that की भी प्रैक्टिस करानी है। Then next है lesson 9, are these and are those. बच्चों को are these और are those भी आपको सिखाना है। What, what का यूज करना भी अपने आपको बच्चों को आपको सिखाना है। इसी तरह से here and there भी आपको बच्चों को सिखाना है। वेयर एंड प्रीपोजिशन यूज करना भी आपको अपने बच्चों को सिखाना है। इंपरेटिव सेंटेंसेस भी बच्चों को आपको सिखाने हैं। यूज ऑफ प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करना भी आपको अपने बच्चों को सिखाना है। उत्कर्ष एंड his family एक स्टोरी है, जिस जैसे सारे बच्चों की बुक होती है, हर स्कूल की बुक अलग-अलग होती है, लेकिन सिलेबस में जो ये आपको दिया गया है ये कुछ में ज्यादा होता है, कुछ में कम होता है, लेकिन मेरी डॉटर की बुक में जो है ये ज्यादा दिखाया दिया गया है। जैसे कि बच्चों को सिंगुलर और प्लूरल दोनों सिखाया जा रहा है, this and that सिखाया जा रहा है, these and those सिखाया जा रहा है, here and there, where and a preposition, imperative, indefinite, indefinite, present indefinite, Utkarsh and his family, use of present in continuous, present continuous भी बच्चों को सिखाया जा रहा है। In the fair, I and my, you and your भी सिखाया जा रहा है। He and his, she and her, we and our, they and their भी आपको अपने बच्चों को सिखाना है। Who, has, have का यूज करना, यूज ऑफ पास्ट इंडेफिनिट का यूज करना, एक cap seller and his cap, ये एक स्टोरी है, ये आ, ये भी सिखाना होगा आपको अपने बच्चों को। हो सकता है आपके बच्चे की बुक में अलग स्टोरी हो, तो आपको क्या करना है कि आप एज you wish, अगर आप मेरे चैनल पे जुड़े हैं तो आप जानते हैं कि मैं जैसे यूकेजी के बच्चों की प्रिपरेशन करा रही हूं, तो आप मेरे साथ भी अपने बच्चों को ये करा सकते हैं कि हम जितनी नॉलेज दें बच्चों को उतनी ही कम होती है। Use of future indefinite, Rahul will see this his uncle, this story van and God is great. तो ये है आपके यूकेजी के बच्चों की कंटेंट्स है English रीडर की, जहां आपको अपने बच्चों को ये सब चीजें सिखानी है। सो, अब मैं आपको एक एक पेज करके दिखाऊंगी कि ये सब चीजें आपको किस तरह से मेरी डॉटर की बुक में है। Now you can see here lesson 1, Now you can see here lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, lesson 6, lesson यहाँ पे एक्सरसाइज दी गई हुई है। Now you can see here exercise दी गई हुई है। Now lesson 7 singular and plural, singular and plural दिया गया है। Now you can see here, तो आपका अगर बच्चा यूकेजी में है तो उसे सिंगुलर और प्लूरल बनाना करना आना भी आप सिखा सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप मेरे चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर मैं डेली अपनी डॉटर को यही सब चीजें प्रैक्टिस करा रही हूं। Lesson 8 is this and is that का यूज करना बच्चों को सिखाइए। Then exercise दी गई हुई है। Now you can see here lesson 9 these and those का यूज करना बच्चों को सिखाना होगा आपको। व्हाट का यूज करना आपको बच्चों को सिखाना है। नाउ आपको here and there सिखाना है बच्चों को। वेयर एंड प्रीपोजिशन आपको बच्चों को सिखाना है। इम्परेटिव सेंटेंस भी आपको सिखाने हैं बच्चों को। Now you can see here lesson 4 use of present indefinite sentences and यहाँ पर एक स्टोरी है Utkarsh and his family. Now ये एक्सरसाइज दी गई है। Lesson 16 use of present continuous, present continuous के सेंटेंसेस भी आपको बच्चों को सिखाने होंगे। इन the fair एक स्टोरी है। नाउ इसकी एक्सरसाइज दी गई है। Lesson 8 I and my you and your use करना सिखाया गया है बच्चों को। He and he, she and her का यूज करना सिखाया गया है। 20 we and our they are there. Lesson 1 who का यूज करना सिखाया गया है। Lesson 21 now has have का यूज करना सिखाया गया है। Use of past indefinite, a capsular story. Lesson 5 use of future indefinite. Lesson 26 Rahul will see his uncle, this story. Now lesson 7 when का यूज करना सिखाया गया है। तो ये है यूकेजी की English रीडर, जहां मैंने आपके साथ कंटेंट शेयर किया कि ये ये चीजें आपको अपने बच्चों को English में अभी से प्रिपेयर कराना है। और then next subject is.